दिल्ली एनसीआर में फिर वायु प्रदूषण काफी बढ़ गया। दिल्ली में गुणवत्ता सूचकांक अभी भी खराब श्रेणी में बना हुआ है। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के अनुसार दिल्ली एनसीआर में आज सुबह वायु गुणवत्ता का स्तर 300 पर आ गया। आनंद विहार में एक्यूआई दो सौ छियानवे, आरकेपुरम में 290, पंजाबी बाग में 280 और आईटीओ में दो रहा। प्रदूषण के हालात पर एक बार फिर राजनीति तेज हो गई है। दिल्ली सरकार में मंत्री गोपाल राय ने दीपावली के पटाखों पर ठीकरा फोड़कर एक समीक्षा बैठक वो कर रहे हैं। उन्होंने दीपावली पर हुई आतिशबाजी के लिए भाजपा पर आरोप लगाए हैं, जबकि दूसरी ओर भाजपा ने पलटवार किया है। पार्टी के प्रवक्ता शहजाद पूनावाला ने एक्यूआई पर दिल्ली की आम आदमी पार्टी पर पलटवार किया। उन्होंने कहा कि दिल्ली सरकार ने समय रहते राजनीति के बजाय अगर प्रदूषण नियंत्रण पर काम किया होता तो आज दिल्ली वासियों को प्रदूषण का सामना नहीं करना पड़ता।
अठारह में कि मुख्य कारण प्रदूषण का पंजाब की पराली है, हमारी सत्ता आएगी एक साल में समाप्त कर देंगे। भाई supremecourt के दो दो बार फटकार लगाने के बाद आज भी पराली जल रही है, परंतु फायर क्रैकर्स पर दोष डालना है। मेरा सवाल सिर्फ इतना है कि क्या नौ वर्ष में आप दिल्ली के अंदरूनी कारण जो है प्रदूषण के, डस्ट, उसके लिए कुछ नहीं कर पाए?
हमारे सहयोगी गिरीश निशाना इस वक्त ताज़ा अपडेट के साथ मौजूद हैं इस प्रदूषण पर, वायु प्रदूषण पर। देखिए गिरीश, सांस लेना भी मुश्किल हो गया है और कल हमने देखा जिस तरह से स्थितियां हुई और आज सुबह भी कई इलाकों में एक्यूआई बहुत ही खराब श्रेणी में दर्ज किया गया है। राजनीति तेज हो गई है, लेकिन जो अंजाम है वो आम लोगों को, दिल्ली वासियों को भुगतना पड़ रहा है।
जी बिल्कुल असीम, आपने ठीक कहा, अंजाम दिल्ली वासियों को ही भुगतना पड़ रहा है। पिछले दो दिनों से जिस तरह से एक्यूआई आप देख रहे थे, हालांकि जब धनतेरस थी तो जब बारिश हुई तो उम्मीद की जा रही थी कि शायद वायु गुणवत्ता में सुधार होगा, लेकिन मामूली सुधार जरूर हुआ। लेकिन अगर आज की बात की जाए असीम, तो आज दिल्ली के अंदर एक्यूआई काफ़ी खराब स्थिति में है। अगर मैं आईटीओ की बात करूं तो अभी फिलहाल आईटीओ का जो एक्यूआई है वो तीन सौ उन्नीस पर है, जो वेरी पुअर दर्शाता है, यानी कि बहुत खराब स्थिति है वायु गुणवत्ता की आईटीओ और उसके आसपास के इलाके में। इसी तरह से दिल्ली के अलग अलग इलाकों में जो है वायु गुणवत्ता सूचकांक काफ़ी ऊपर चला गया है और जो कहीं ना कहीं जो बुजुर्ग लोग हैं उनको दिक्कत कर रहा है, जो बच्चे हैं उनको दिक्कत कर रहा है। तो कहीं ना कहीं दिल्ली के अंदर इस समय वायु बहुत अच्छी नहीं है, प्रदूषण पूरी तरह से फैला हुआ है और लोग कहीं ना कहीं पूरी तरह से परेशान हैं। कोई खांस रहा है, किसी को गले की एलर्जी हो रही है, तो तमाम काफ़ी समस्याएं हैं, उनसे जूझना पड़ रहा है दिल्ली वासियों को। लेकिन अभी जो दिल्ली के अंदर दिल्ली सरकार है, जो दिल्ली के पर्यावरण मंत्री हैं गोपाल राय हैं, उन्होंने एक समीक्षा बैठक बुलाई है। बैठक के अंदर भी बातचीत चल रही है कि लेकिन कहीं ना कहीं उन्होंने पूरा टीकरा जो है दिल्ली के अंदर जो पटाखे छोड़े गए हैं उस पर छोड़ा गया है। अगर उसकी तरफ से देखा जाए तो मामूली बहुत बढ़त हो सकती है, दिल्ली की एक्यूआई पर फर्क पड़ सकता है, लेकिन पिछले काफी दिनों से जिस तरह से लगातार एक्यूआई बढ़ा हुआ है, इस पर कहीं ना कहीं दिल्ली सरकार को विपक्ष ने पूरी तरह से घेरने का प्रयास किया है।
बिल्कुल
असीम।
बिल्कुल बिल्कुल। तो राजनीति तेज है, लेकिन जो जैसा कि हमने कहा कि जो खामियाजा है वो यहाँ के दिल्ली वासियों को भुगतना पड़ रहा है। बूढ़े लोगों को, बुजुर्गों को, हर इंसान को सांस से संबंधित बहुत सारी समस्याएं हो रही हैं। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया गिरीश, इन तमाम ताज़ा अपडेट्स को हम तक पहुंचाने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। बढ़ेंगे आगे।